अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो में हम 13 JANUARY 2023 के CTET MATHS PAPER-1 के क्वेश्चंस का SOLUTION करेंगे। आइए पेपर करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है the difference between the greatest and smallest numbers of three digits is. इस सवाल में हमको क्या पूछा गया है कि हमें तीन हिंसी जो सबसे बड़ा नंबर होता है और सबसे छोटा नंबर जो होता है तीन हिंसी, उनके दरमियान का फ़र्क बताना है। तो आपको मालूम होगा सभी को कि तीन हिंसी सबसे बड़ा नंबर क्या होता है हमारे पास 999, और सबसे छोटा नंबर होता है तीन हिंसी 100। हमको बस इन दोनों के दरमियान का फ़र्क बताना है, डिफरेंस, यानी कि इनकी तफरीक करके हमको बताना है। 9 में से सिफर गया 9, 9 में से सिफर गया 9, 9 में से 1 गया 8। इस सवाल का सही जवाब क्या है? 899, ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट क्वेश्चन है divide 26 by one, one upon two and add 30 to it. From the result subtract 35, what do you get. देखिए हमें ये क्वेश्चन जो दिया हुआ है ये बॉडमास का क्वेश्चन है कि हमें सबसे पहले क्या करना है, 26 को डिवाइड करना है वन अपॉन टू से, फिर उसमें ऐड करना है 30 को, और फिर जो हमारा इस सब का आंसर आएगा उसमें से हमें सब्सट्रैक्ट करना है 35 को। तो देखिए जब हम 26 से 26 को डिवाइड करेंगे वन बाई टू से, यानी कि जब हम इसको रिवर्स कर देंगे ये टू अपॉन वन हो जाएगा, बीच में हम डिवीज़न की जगह मल्टीप्लिकेशन का साइन जब ला लेंगे तो प्लस इसमें हम ऐड करेंगे 30, फिर जो इस सब का हमारा आंसर आएगा उसमें से हम माइनस करेंगे 35 को, तो ये होगा छब्बीस दूनी बावन, दो छः के बारह के दो हासिल आ गया एक, दो दूनी चार और एक पाँच, बावन जमा तीस हम करेंगे, फिर इसका जो जवाब आएगा हमारे पास उसमें से हम माइनस करेंगे 35 को, ये देखिए ये हमको मिलेगा बयासी, बयासी में से जब हम 35 को माइनस करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, 12 में से 5 गए 7, 7 में से 3 गया 4, 47। ऑप्शन नंबर 3 इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है if 4579 plus x plus 3895 is equal to nine hundred and nine, nine thousand and ninety, then value of x is. देखिए इस सवाल में हमें क्या दिया हुआ है, ये दो नंबर्स दिए हुए हैं, हमको इनका एडिशन करना है और फिर ये जो नंबर है इसमें से इनके एडिशन, ये दोनों नंबर्स के एडिशन को हम सब्सट्रैक्ट कर देंगे तो हमको एक्स की वैल्यू मिल जाएंगी। इस क्वेश्चन में हमको सिंपली बस एक्स की वैल्यू फाइंड करके बताना है। तो क्या करेंगे हम इन दोनों को ऐड करेंगे। सबसे पहले 4579 में जब हम ऐड करेंगे 3895 को तो हमको क्या मिलेगा, नौ और पाँच चौदह के चार हासिल आया एक, एक और सात आठ, आठ और नौ सत्रह के सात हासिल आ गया एक, आठ और छः चौदह, आठ और छः चौदह के चार हासिल आया एक, चार और चार आठ, तो हमको मिला eight four seven four, eight four seven four plus x is equal to nine zero nine zero है हमारे पास। तो एक्स किसके इक्वल होगा, 9090, उसमें से माइनस कर देंगे हम 8474 को, तो हमको एक्स की वैल्यू मिल जाएंगी।
देखिए तो अब हम इसको जब सब्सट्रैक्ट करेंगे तो क्या मिलेगा हमको, दस में से चार गया छः, यहाँ था आठ, आठ में से सात गया एक, फिर ये दस में से चार गया छः, आठ में से आठ गया सिफर, यानी कि एक्स की वैल्यू हमको क्या मिली, छः सौ सोलह। ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, how many twin primes are there between fifty one and hundred. Twin primes क्या होते हैं, उर्दू में हम इसको कहते हैं जोड़ मुफर्रद आदाद। सबसे पहले आप ट्विन प्राइम नंबर्स का कंसेप्ट समझ लीजिए। ट्विन प्राइम नंबर्स हम ऐसे प्राइम नंबर्स को बोलते हैं जिनके दरमियान सिर्फ और सिर्फ दो का फ़र्क होता है, यानी कि तीन और पाँच अगर हमने लिए तो इन दोनों के दरमियान में कितने का फ़र्क है, दो का है। पाँच और सात अगर हम लेते हैं तो इसमें भी दो का फ़र्क है इनके दरमियान में। ऐसे नंबर्स, ऐसे प्राइम नंबर्स जिनके बीच में सिर्फ और सिर्फ दो का डिफरेंस होता है उनको हम क्या कहते हैं, ट्विन प्राइम नंबर्स कहते हैं। और दूसरा होता है ट्विन प्राइम नंबर्स को उर्दू में हम क्या कहते हैं, जोड़ मुफर्रद आदाद। और जो दूसरा होता है वो है को प्राइम नंबर्स, को बाहम मुफर्रद आदाद बोलते हैं हम इनको उर्दू में। को प्राइम नंबर्स में प्राइम और कंपोजिट दोनों टाइप के नंबर भी हो सकते हैं। ऐसे नंबर्स जिनका कॉमन फैक्टर सिर्फ वन होता है, एच सी एफ सिर्फ और सिर्फ वन होता है। इसमें प्राइम नंबर्स भी आ सकते हैं और कंपोजिट नंबर्स भी आ सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम ले फोर और सेवन, ये एक दूसरे के को प्राइम नंबर्स है। अब देखिए आप तो बोलेंगे इसमें ये कि फोर कंपोजिट नंबर आया और सेवन प्राइम आया, तो हाँ इसमें कंपोजिट नंबर और प्राइम नंबर दोनों भी यूज़ हो सकते हैं। बस इतना है कि इनका कॉमन फैक्टर जो रहेगा एच सी एफ वो वन रहेगा। अगर आप फोर के फैक्टर्स निकालें तो वो होगा वन, टू और फोर। उसके बाद अगर हम सेवन के फैक्टर्स निकालें तो क्या होता है, वन और सेवन। तो देखिए दोनों का कॉमन फैक्टर क्या आया, एक वन आया। तो फोर और सेवन एक दूसरे के को प्राइम है, बाहम मुफर्रद आदाद है। और ट्विन प्राइम नंबर क्या होता है, जिनके दरमियान का फ़र्क दो होता है, सिर्फ और सिर्फ दो होता है, और वो दोनों भी प्राइम नंबर्स होने चाहिए, कंपोजिट नंबर नहीं आते उसके अंदर। तो देखिए जब हम वन टू हंड्रेड तक के लिखेंगे प्राइम नंबर्स तो उसमें आएगा सबसे पहला थ्री और फाइव, दूसरा आएगा फाइव और सेवन, उसके बाद आएगा इलेवन और थर्टीन, उसके बाद का आएगा सेवनटीन और नाइनटीन, सेवनटीन और नाइनटीन आएगा। उसके बाद जो नंबर आएगा हमारे पास में ट्वेंटी नाइन और थर्टी वन, उसके बाद जो नंबर आएगा फोर्टी वन और फोर्टी थ्री, उसके बाद फिफ्टी नाइन और सिक्सटी वन, और उसके बाद का नंबर आएगा सेवेंटी वन और सेवेंटी थ्री। लास्ट देखिए अगर हम देखें वन टू हंड्रेड, अगर हम देखें वन टू हंड्रेड तो टोटल कितने होते हैं ट्विन प्राइम नंबर्स, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। वन से हंड्रेड में आठ होते हैं ट्विन प्राइम नंबर्स की जोड़ियाँ, आठ। और हमें अभी क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, फिफ्टी वन से हंड्रेड, यानी कि हमको फिफ्टी वन के बाद वाले और हंड्रेड से पहले वाले देखने हैं। तो ऐसे अभी हमारे पास कितने हैं, सिर्फ दो ही है। तो फिफ्टी वन से हंड्रेड में कितने प्राइम नंबर्स होते हैं, ट्विन प्राइम नंबर्स दो होते हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है option number two.
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the LCM of two numbers is 20 times of their HCF and LCM plus HCF is equal to 2520। What will be the difference of LCM and HCF। देखिए हमको क्या दिया हुआ है कि दो नंबर्स का जो एलसीएम है वो कितना है, 20 टाइम्स है उसके, उसके एचसीएफ के। अगर हम कंसिडर कर रहे हैं कि एचसीएफ है उसका ए, तो उसका एलसीएम क्या हो जाएगा, 20 टाइम्स है वो क्योंकि, तो वो हो जाएगा 20a। अब हमको क्या दिया है कि उन दोनों का एडिशन, एलसीएम और एचसीएफ का एडिशन है 2520, यानी कि 20a प्लस ए होगा हमारे पास में 2520। तो हमको इससे ए की वैल्यू क्या मिलेंगी, 21a is equal to 2520। 21 से अगर हम कैंसिल करेंगे, इक्कीस एक इक्कीस, इक्कीस एक इक्कीस, यहाँ पर बचे चार, इक्कीस दूनी बयालीस, ये सिफर। ए की वैल्यू आई हमारे पास 120। अब ये आया उसका एचसीएफ और एलसीएम क्या रहेगा फिर, 20 इंटू ए था ना एलसीएम, 20 इंटू ए था, यानी कि 20 इंटू वन ट्वेंटी, तो उसका एलसीएम क्या रहेगा, बीस सिफर सिफर, बीस दूनी चालीस का सिफर हासिल आया एक, बीस एक का बीस और एक, बीस और चार चौबीस, चौबीस सौ आया उसका एलसीएम। अब हमको क्या करना है, डिफरेंस उनका फाइंड करना है, उनके दरमियान का डिफरेंस क्या है। तो एलसीएम माइनस एचसीएफ है हमारे पास में 2400 माइनस 120, तो ये होगा, इसकी वैल्यू आएंगी हमारे पास 2280। 2400 में से जब हम 120 निकालेंगे तो हमको मिलेगा 2280। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 4। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the largest 4 digit number that can be formed using digits 8, 1 and 7 in which any of the these digits can appear twice is. देखिए हम, हमको क्या बताना है कि ये जो हमको नंबर्स दिए हुए हैं ना 8, 1 और 7, तो इन तीनों नंबर्स का इस्तेमाल करके हमको सबसे बड़ा 4 डिजिट नंबर बनाना है, 4 हिंदसी अदद बनाना है। लेकिन इसमें एक शर्त है कि सिर्फ कोई एक ही नंबर को हम डबल यूज़ कर सकते हैं, यानी कि रिपीट कर सकते हैं। तो सबसे बड़ा जब हमको नंबर बनाना है तो ऑब्वियसली सबसे बड़ा नंबर ही हम रिपीट करेंगे और उसी को सबसे पहले नंबर पर लेंगे। तो हमारा नंबर क्या होगा, 8871, ये वाला नंबर हम बनाएंगे। ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर है। अगर हमको बोला होता कि सबसे छोटा बनाइए नंबर, तो हम क्या करते थे, सबसे छोटे नंबर को रिपीट करते थे और पहले उसी को लेते थे 1178, ये स्मॉलेस्ट रहता था हमारा। अगर हमसे पूछा जाता इस, इसकी जगह पर तो ये होता स्मॉलेस्ट, और ये वाला है हमारा लार्जेस्ट, यानी कि सबसे बड़ा 4 हिंदसी अदद। ऑप्शन नंबर 2 है इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 7, a flat surface which extends indefinitely in all the direction is known as. हमको ब-, बताना है कि ऐसी जो सरफेस होती है फ्लैट प्लेन जो सतह होती है तो वो कौन सी होती है जो इंडेफिनाइटली यानी कि लामहदूद तरीके से हर डायरेक्शन में फैल सकती है। तो देखिए पॉइंट तो इतना सही रहता, छोटा एक एक ही उस पर रहता। प्लेन जिसको हम मुस्तवी कहते हैं वो बहुत बड़ी सतह होती है और ये इंडेफिनेटली फैल सकती है हर डायरेक्शन में। लाइन जो होती है सिर्फ दो ही डायरेक्शन में जा सकती है और लाइन सेगमेंट वो भी लिमिटेड होता है, यानी कि इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू प्लेन। मुस्तवी एक ऐसी सतह होती है जो इंडेफिनेटली यानी कि लामहदूद, उसकी हद ही नहीं रहती कोई भी और हर डायरेक्शन में वो स्प्रेड हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, how many vertices does a triangular prism have. देखिए हमको बताना है कि ट्रायंगुलर प्रिज्म में कितने वर्टाइसेस यानी कि राशि नुकात होते हैं। अब अगर हम देखें प्रिज्म हम किसको बोलते हैं, प्रिज्म कोई ऐसी फिगर होती है जिसके दो जो साइड्स रहते हैं वो सेम रहते हैं। ये देखिए ये बना हमारा ट्रायंगुलर प्रिज्म। तो ट्रायंगुलर प्रिज्म है ये। अगर इसके अलावा कोई भी शेप का अगर हम प्रिज्म बना रहे हैं तो प्रिज्म की क्या स्पेशलिटी होती है कि उसके जो दो दो साइड्स होते हैं, देखिए इसका इसका ये साइड दिख रहा है आपको, ये एक बेस ये वाला है और एक बेस ये वाला है, ये दोनों बेस कैसे है, सेम है, एग्जैक्ट वर्टाइसेस है, उनका साइज भी सेम है, सब कुछ सेम है। तो प्रिज्म जो होता है उसकी ये स्पेशलिटी है तो होती है कि उसके दो साइड्स होते हैं जो सेम होते हैं। और इसके अलावा एक आता है पिरामिड आता है, पिरामिड। तो पिरामिड का क्या होता है, पिरामिड हम ऐसी एक फिगर को बोलते हैं जिसका एक ही बेस रहता है, इसके दो बेस होते हैं, प्रिज्म के दो बेस होते हैं और दोनों भी सेम होते हैं। पिरामिड का बेस सिर्फ एक ही होता है, कोई भी शेप का रहेगा, इसके दोनों भी सेम शेप के रहते हैं। इसका कोई भी शेप का रहेगा, या तो रेक्टेंगल रहेगा या तो ट्रायंगल रहेगा, जो भी शेप रहे, या हेक्सागोन रहेगा। और इसके जो है तो सारे साइड्स कैसे होते हैं, इसके सारे साइड्स होते हैं ट्रायंगल के शेप के, और ये एक वर्टेक्स पे आके मिल जाता है। इसमें कोई स्पेसिफिक एक वर्टेक्स नहीं होता है जो उस पर सारे पॉइंट मिलते हैं। इसके दो साइड्स दो बेस होते हैं, दोनों भी सेम होते हैं। इसका सिर्फ एक ही बेस होता है, सारे साइड ट्रायंगल के शेप के होते हैं, इसके सारे साइड्स रेक्टेंगल के शेप के होते हैं। ये इन दोनों का फ़र्क है। और इसका एक ही वर्टेक्स कॉमन पॉइंट पे आके इसके सारे साइड्स मीट करते हैं पिरामिड के, और इसके ये पैरेलल रहते हैं एक दूसरे के, एक स्पेसिफिक पॉइंट पर आकर नहीं मिलते हैं। हमें क्या बताना है, ट्रायंगुलर प्रिज्म, यानी कि इसके अंदर हमको बताना है कि कितने वर्टेक्स होंगे। अब ट्रायंगुलर प्रिज्म है तो देखिए अगर आपको इसके वर्टेक्स हम बताएं तो देखिए यहाँ पर ये एक रहेगा, ये दूसरा रहेगा, ये तीसरा रहेगा, ये चार, पाँच और ये छः, छः वर्टेक्स रहेंगे टोटल इसमें ट्रायंगुलर प्रिज्म में। और अगर इसका एक शॉर्टकट अगर हम देखें तो ये ट्रायंगुलर प्रिज्म है, ट्रायंगल में कितने वर्टेक्स रहते हैं, एक दो तीन, ये तीन वर्टेक्स है ना ट्रायंगल में। तो हमको बस क्या करना है, उसके नंबर ऑफ वर्टेक्स लेना है, उसको टू से मल्टीप्लाई कर देना है, वो हमको उसके उस शेप के प्रिज्म के वर्टेक्स मिल जाएंगे। अगर हमको रेक्टेंगल बोला है या फिर स्क्वायर बोला है, ये है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल में कितने वर्टेक्स रहते हैं? एक, दो, तीन, चार। तो हम क्या करेंगे, रेक्टेंगुलर शेप के प्रिज्म के अगर हमको वर्टेक्स निकालने हैं तो उसको टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएंगे एट। इसी तरह अगर स्क्वायर में बोला है तो स्क्वायर के भी क्या होंगे, फोर इंटू टू, क्योंकि स्क्वायर में फोर वर्टेक्स रहते, तो स्क्वायर शेप के प्रिज्म में कितने वर्टेक्स रहेंगे, एट रहेंगे। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है option number two. Next question है the side view of a cone appears as. देखिए इसमें कोन पूछा गया हमको, कोन भी एक थ्री डी शेप होता है। कोन जो आइसक्रीम के आइसक्रीम का कोन होता है या फिर जो लोग हैट पहनते हैं पार्टीज़ वगैरह में, तो उस उसमें जो कोन यूज़ होता है इस तरीके का। तो हमको बताना है कि उसका साइड व्यू कैसा दिखेंगे। अब ये तो उसके थ्री डी फिगर है, अगर हम इसको एक साइड से देखेंगे तो वो कैसा दिख रहा है हमको, ट्रायंगल की शेप का दिख रहा है ना, सिर्फ इतना उसका ट्रायंगल का शेप का दिख रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर वन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है a container has 35 litres 560 ml oil, if 875 ml more oil was mixed into it then total amount of mixture will be. Simply इसमें हमको क्या करना है, बस एडिशन करना है कि हमको 35 लीटर 560 एम एल में अगर हम 875 एम एल और ऐड कर लेंगे तो हमको कितना मिल जाएगा। तो देखिए ये मिला फाइव, सात और छः तेरह के तीन, हासिल आया एक, एक और पाँच छः और आठ चौदह के चार, हासिल आया एक, एक और पाँच छः, छत्तीस लीटर चार सौ पैंतीस एम एल हमको इसका आंसर मिलेगा। ऑप्शन नंबर वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, in a school the studies started at nine fifty A M and recess was at twelve fifty five P M, what was the study time up to recess. तो हमको बताना है कि कितना स्कूल स्टार्ट होने से रेसेस के दरमियान में कितने घंटे जो टाइम था वो स्टडी का टाइम था। सिंपली बस हम इसमें क्या करेंगे, बारह पचपन में से नौ पंद्रह को माइनस कर देंगे तो हमको उसका टाइम मिल जाएगा। पाँच में से पाँच गया सिफर, पाँच में से एक गया चार, बारह में से नौ गया तीन, तीन घंटे चालीस minutes, option number two. Next question है necklace of gold weighs seven gram, six decigram, three centigram, eight milligram. If it has pearls of weight three decigram, one centigram, three milligram in it, then what is the weight of the gold in the necklace. देखिए एक जो हार है, नेकलेस है सोने का, तो उसका वेट हमको दिया हुआ है ग्राम, डेसीग्राम, सेंटीग्राम और मिलीग्राम में, और अगर उसमें बताया गया है कि इतने थ्री डेसीग्राम, एक सेंटीग्राम और थ्री मिलीग्राम के पर्ल्स है उसमें, तो हमको सिर्फ उसमें से सिर्फ गोल्ड का वेट बताना है कितना है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, इसमें भी सब्सट्रैक्शन करेंगे, seven gram, six decigram, three centigram, eight milligram, तो देखिए हमको इसमें क्या करना है, इसके बाद में सिंपली हमको बस इसमें सब्सट्रैक्शन करना है। हम टोटल नेकलेस का वेट लिख लेंगे और उसमें से ये पर्ल्स का वेट माइनस कर देंगे। तो ये हम माइनस करेंगे थ्री डेसीग्राम, वन सेंटीग्राम और थ्री मिलीग्राम। तो हमको जो मिलेगा वो ओरिजिनल सिर्फ और सिर्फ गोल्ड नेकलेस का वेट आ जाएगा। आठ में से तीन गया पाँच, तीन में से एक गया दो, सी जी एम जी, और ये छः में से तीन गया तीन डी जी। तो हमको जो सिर्फ और सिर्फ नेकलेस का वेट है वो कितना मिला, seven gram, three decigram, two centigram और फाइव मिलीग्राम। देखिए seven gram, three decigram, two centigram और फाइव मिलीग्राम। ऑप्शन नंबर टू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen, which of the following numbers respectively will come in the blank spaces in the pattern given. देखिए हमको पैटर्न का क्वेश्चन दिया हुआ है, पैटर्न में हमको बताना है कि कौन सा जो है तो नंबर्स उसमें आप रिपीट होंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, इलेवन इंटू थर्टीन जब करें तो ट्वेल्व का स्क्वायर माइनस वन आ रहा, फिफ्टीन इंटू सेवनटीन जब कर रहे हैं तो सिक्सटीन का स्क्वायर माइनस वन आ रहा है, थर्टी इंटू थर्टी टू कर रहे हैं तो थर्टी वन का स्क्वायर माइनस वन आ रहा है। यानी कि ये जो दो नंबर्स है इनके बीच का नंबर यहाँ पर आ रहा, उसका स्क्वायर आ रहा। यहाँ पे ग्यारह है, यहाँ पे तेरह है, तो बीच का जो नंबर आता है बारह, उसका स्क्वायर यहाँ पर ले रहे हैं हम। तो यहाँ पे है फोर्टी सिक्स, उससे पहले का नंबर यहाँ पर आएगा, दो नंबर पहले का फोर्टी फोर आएगा यहाँ पर, और ये यहाँ पर क्या आएगा, फोर्टी फाइव का स्क्वायर आएगा, फोर्टी फोर फोर्टी फाइव का स्क्वायर। ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourteen, the mean of first ten odd prime numbers is. देखिए हमको क्या करना है, पहले दस ताक मुफर्रद आदाद का हमको मीन यानी कि मियानिया बताना है कितना है एवरेज निकाल कर। तो देखेंगे अगर हम सबसे पहले ताक प्राइम नंबर्स लिख लेंगे, तीन के बाद पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, सत्ताईस, नहीं सत्ताईस नहीं आएगा उसमें, उनतीस आएगा और इकतीस आएगा। देखिए दस हुए क्या, एक दो तीन चार पाँच छः आठ नौ दस, हाँ दस हो गई है टोटल। पहले दस, शुरू के जो दस है हमको वो ताक जो है तो मुफर्रद आदाद का मीन बताना है, मीन। तो हम इसको ऐड कर लेंगे और ये जो है तो ना इसको टेन से डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि मीन का फॉर्मूला क्या होता है, sum of term, sum of terms divided by number of terms होता है। तो हमने ये टर्म्स लिख लिए, स्टार्टिंग के जो दस है तो टर्म्स लिख लिए हमने। अब इसका हम जो है तो सम ले लेंगे और उसको नंबर ऑफ टर्म्स यानी कि टेन से डिवाइड कर देंगे। तो इन सबका सम क्या आता है हमारे पास में, नौ और एक दस और ये तीन तेरह, तेरह और नौ बाईस, बाईस और सात उनतीस, तीस इकतीस बत्तीस और एक तैंतीस और ये सात चालीस और पाँच पैंतालीस और तीन अड़तालीस के आठ, हासिल आया चार, ये चार और तीन सात, सात और दो नौ, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, एक सौ अट्ठावन बटे दस करेंगे। इन सबका सम आ रहा है वन फिफ्टी एट, उसको जब हम टेन से डिवाइड करेंगे तो ये ज़ीरो गया यहाँ पर पॉइंट, तो ये हो गया fifteen point eight. Option number two इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है ये कंटेंट का। इस क्वेश्चन में हमें क्या बताना है, the marks obtained by thirty students in a mathematics test are as shown below. नीचे बच्चों के मार्क्स दिए हुए हैं तीस बच्चों के जो मैथ्स के टेस्ट में उन्होंने लिए हैं। The number of students obtaining more than और इक्वल टू फाइव मार्क्स। हमको क्या करना है, ऐसे बच्चे जिन्होंने पाँच या उससे ज़्यादा नंबर लिए हैं वो बच्चे कितने हैं ऐसे गिनकर बताना है। तो बस सिंपली हम क्या करेंगे, फाइव मार्क्स वाले और उससे ज़्यादा मार्क्स वाले बच्चों को मार्क करेंगे और उनको इंडिकेट करके उनके नंबर गिन लेंगे। देखिए सेवन फाइव से ज़्यादा है, सिक्स फाइव, एक दो तीन, ये तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, हाँ सत्रह है टोटल। सत्रह ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने पाँच या उससे ज़्यादा नंबर लिए है। तो ऑप्शन नंबर वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। कंटेंट का पार्ट कंप्लीट हुआ। अब पेडागोजी की तरफ जाते हैं। पेडागोजी का सबसे पहला क्वेश्चन है mathematical thinking is based on. देखिए मैथमेटिकल थिंकिंग किस चीज़ पर बेस्ड होती है हमको बताया है, प्रोसीजरल फ्लुएंसी यानी कि तरीक़ाकार की जो तो रवानी पर होती है कि ये सिर्फ नहीं, इंट्यूशन है ऑब्जर्वेशन, इंट्यूशन और ऑब्जर्वेशन पर होती है क्या नहीं, लॉजिक और ऑब्जर्वेशन, लॉजिक तो होता है उसमें लेकिन ऑब्जर्वेशन नहीं, ऑब्जर्वेशन भी होता है लेकिन लॉजिक और रीजनिंग ये सबसे मोस्ट अप्रोप्रिएट है इसके लिए। मैथमेटिकल थिंकिंग में लॉजिक और रीजनिंग दोनों भी होते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन है कंटेंट का। While teaching multiplication table for 4, a teacher has used the multiplication table for 2 in the following way. 4 times 2 is double of 2 times 2. देखिए एक टीचर है जो क्या कर रहा है, multiplication of table of four बच्चों को सिखा रहा है, तो उन्होंने टू के टेबल का यूज़ किया है और बच्चों को कैसे बताया है कि four times two is double of two times two, यानी कि four times two, two plus two plus two plus two क्या होता है, इक्वल होता है टू टाइम्स टू का डबल, टू टाइम्स टू का डबल होता है। Four times three is double of four times three and so on. यही बताया उन्होंने कि चार चार दफ़ा जब हम तीन लेंगे तो वो दो दफ़ा तीन के बराबर रहेगा। The objective of the teacher is to, तो टीचर का इसमें ऑब्जेक्टिव क्या है, show his her mathematical competency, अपनी कॉम्पिटेंसी बताना चाहता है कि बच्चों को नहीं, introduce the concept of double, double का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस कराएंगे नहीं, encourage the students to use mathematical tricks to learn the tables quickly, बच्चों को ट्रिक बता रहे कि वो टेबल जल्दी जल्दी लर्न करने के लिए नहीं, ऐसा भी नहीं करने का रहता बच्चों को मैथ सिखाने के लिए। Use patterns and relationships to develop new concept using the previous knowledge. देखिए बच्चों की पहले की प्रीवियस नॉलेज का इस्तेमाल कर रहे हैं ना टीचर, एडिशन बच्चों को आता है और वो उसी के बेस पर वो प्रीवियस नॉलेज के बेस पर ही न्यू नॉलेज का कंस्ट्रक्शन कर रहा है स्टूडेंट के साथ। तो ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री पेडागॉजी का। A student has a concept of fraction, he she can easily understand the concept of rational numbers by liking linking it with by fraction. एक बच्चे को फ्रैक्शन का कंसेप्ट मालूम है, यानी कि कसर का कंसेप्ट मालूम है, और वो इजीली क्या करता है, रेशनल नंबर का कंसेप्ट भी समझ जा रहा है। किस तरीके से, उसको फ्रैक्शन से लिंक करके। अकॉर्डिंग टू पियाजे which cognitive process is responsible for this. पियाजे के अकॉर्डिंग कि कौन सी जो है तो कॉग्निटिव प्रोसेस इसमें जिम्मेदार है। स्कैफोल्डिंग तो वाइगोत्स्की का दिया हुआ है, डिकम्पोजिशन पियाजे ने दिया ही नहीं, डिसेंट्रेशन भी, डिसेंट्रेशन भी नहीं है ये, ये है एसिमिलेशन। एसिमिलेशन में क्या होता है, अकॉर्डिंग टू पियाजे बच्चा अपनी ओन जो प्रीवियस जो नॉलेज होती है उसके अंदर नई नॉलेज को ऐड करता है, मतलब adding new knowledge in previous knowledge, उसका ही मतलब होता है assimilation according to पियाजे, new knowledge into previous. According to पियाजे इसका करेक्ट आंसर है option number two. Next question है, grade four student is unable to do multiplication involving two digit numbers, which of the following can be best adopted by the teacher to help the child learn multiplication of two digit numbers. देखिए एक चौथी क्लास का बच्चा है, उसको है ना टू डिजिट का यानी कि दो हिंसी अदद का ज़रब करने में, मल्टीप्लिकेशन करने में प्रॉब्लम हो रही है, तो इसमें से कौन सा तरीका होगा जो नीचे हमको ऑप्शन दिए हुए हैं टीचर ने अडॉप्ट करना चाहिए तो बच्चे को वो टू डिजिट नंबर का मल्टीप्लिकेशन ईजिली सिखा सके। ही और she should make the student memorize the multiplication table fast. उन, उन्हें बच्चों को टेबल फास्ट लर्न करने के लिए बोलना है क्या? नहीं। He should tell the student to use calculator, नहीं, कैलकुलेटर प्राइमरी लेवल पे तो यूज़ ही नहीं करवाना है। He or she can first help the student with multiplication of single digit number and then use heuristic for two digit number. Positive बात है ये। He she can perform the multiplication algorithm repeatedly on the black board and ask the student to solve similar problems using the algorithm taught. नहीं, जो तरीका टीचर ने बताया है वही यूज़ करके आप कितने भी प्रॉब्लम्स करवाएंगे क्या? नहीं, ये भी गलत बात हुई। तो ऑप्शन नंबर थ्री इस क्वेश्चन का सही एकदम करेक्ट अप्रोप्रिएट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, ये फोर ही था ना, क्वेश्चन नंबर फाइव है, bus number seventy five goes to the central market, here the use of number is. देखिए ये कौन सा नंबर यूज़ किया गया है हमको बताया है। कार्डिनल नंबर क्या होता है, तो इससे पहले के पेपर में ही हमने देखे थे। कार्डिनल नंबर क्या होता है, क्वांटिटी बताता है, क्वांटिटी के लिए यूज़ होता है, किसी भी चीज़ की क्वांटिटी बताने के लिए यूज़ होता है कार्डिनल नंबर। नॉमिनल नंबर बताता है उसका आइडेंटिफिकेशन या उसका पहचान।
उसकी पहचान बताता है वो कि कोई भी चीज़, कोई भी नंबर सिर्फ स्पेसिफिक किसी मखसूस चीज़ के लिए या किसी मखसूस इंसान के लिए। ऑर्डिनल नंबर बताता है उसकी ऑर्डर, तरतीब या पोजीशन, और सीरियल नंबर सीरियल नंबर को बताता है। तो यहाँ पर बस नंबर 75 ये स्पेसिफिक उसी बस के लिए है ना कि वो कहाँ जाती है, सेंट्रल मार्केट को जाती है, ख़ास इसी के लिए है। जैसा किसी लास्ट पेपर में हमने जब देखे थे कि किसी प्लेयर की टी शर्ट पे जो नंबर लिखा होता है वो स्पेसिफिक उसी की पहचान बताता है, या किसी बच्चे का, किसी स्टूडेंट का क्लास में जो रोल नंबर होता है, रोल नंबर 65, रोल नंबर 23, वो स्पेसिफिक उसी पर्सन के लिए होता है, ख़ास उसी के लिए। तो यहाँ पर भी ये बस नंबर 75 क्या बता रहा है, नॉमिनल, उसकी पहचान को बता रहा है, उसका आइडेंटिफिकेशन। तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, when asked to numerically represent the number 402, a fifth grade student write it writes it as 4002. Similarly for 608 he she writes 6008. What is the most appropriate explanation of this misconception? एक पाँचवीं क्लास का बच्चा क्या कर रहा है, जब उसको 402 लिखने के लिए कहा जा रहा है तो वो 4002 लिख दे रहा, और जब उसको 608 लिखने के लिए कहा जा रहा है तो वो 6008 लिख दे रहा है। तो हमें बताना है कि ये जो बच्चा गलती कर रहा है तो इसमें उसकी गलती के पीछे की वजह क्या है। बच्चा केयरलेस है क्या? नहीं, ऐसा तो नहीं बोलेंगे हम कोई बच्चों को। The child is simply writing the number as she hears it, जैसा सुन रहा है वैसा लिख रहा है क्या? नहीं। The child has not fully understand the place value system. हाँ, उसको प्लेस वैल्यू यानी कि नंबरात की अददों की जो ज़ाहिरी और मुकामी कीमत का अभी उसको कंसेप्ट अच्छे से समझ में नहीं आया है। मुकामी कीमत का कंसेप्ट उसका बाकी है, शायद अच्छे से समझा नहीं है उसने, इसीलिए वो ऐसे मिस्टेक कर रहा है। The child lacks intelligent and mathematical knowledge, बच्चा ज़हीन नहीं है ऐसा तो नहीं बोलेंगे ना। ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर है। Next question, A teacher gives a formula to find the area of a rectangle and asks the children to find the area of different rectang rectangular cutouts the teacher is using. देखिए टीचर ने क्या किया, बच्चों को सबसे पहले फार्मूला दिया है और अब हम उसको एरिया, एरिया कैलकुलेट करने के लिए कह रहा है। तो ये कौन सा मेथड है हमें ये बताना है। देखिए जब क्या होता है, किसी को भी पहले रूल या फार्मूला बताया जाता है, उसके बाद जब एग्जाम्पल के लिए जाया जाता है तो वो होता है डिडक्टिव मेथड, उसको बोलते हैं डिडक्टिव, निगमनात्मक विधि कहते हैं, जिसमें पहले फार्मूला या रूल इस्तेमाल होता है, उस, उससे फिर हम एग्जाम्पल्स पे जाते हैं। तो ये होता है डिडक्टिव मेथड। इंडक्टिव मेथड क्या होता है, एग्जाम्पल टू रूल आया जाता है। ऑब्जर्वेशन मेथड क्या होता है, ऑब्जर्वेशन मेथड में देखकर बच्चों के बिहेवियर को और उनके ऑब्जर्वेशंस को, मतलब किसी भी चीज़ को देखकर उसके रिजल्ट्स निकाले जाते हैं। और लेबोरेटरी मेथड में क्या होता है, लेबोरेटरी मेथड में बच्चे किसी भी चीज़ को सिर्फ खुद ब खुद डिस्कवर करते हैं, फैक्ट्स को, इसमें डिस्कवर करते हैं फैक्ट्स को, उसको सिर्फ याद नहीं कर लेते, लर्न नहीं कर लेते, बच्चे फैक्ट्स को क्या करते हैं, डिस्कवर करते हैं खुद ब खुद उसका इस्तेमाल करके। तो ये होता है लेबोरेटरी मेथड। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है deductive method.
Next question, Janet uses many examples and non-examples of polygons in her class. She uses mathematical vocabulary and engages the students in discussion. She has the knowledge of errors and alternate conceptions of children too. As a mathematics teacher, which of the following is most appropriate for Janet? तो हमें बताना है कि देखिए जैनेट एक टीचर है जो बहुत सारे एग्जाम्पल्स यूज़ करते हैं, नॉन एग्जाम्पल्स भी यूज़ करते हैं पॉलीगॉन्स के उनकी क्लास में, और मैथमेटिकल वोकेबलरी का भी इस्तेमाल करते हैं, बच्चों को इंगेज करते हैं डिस्कशन में। और क्या करती है वो, उनको नॉलेज भी है कि बच्चे कहाँ पर गलतियाँ कर सकते हैं या फिर उनको मिसकंसेप्शंस कहाँ पर होते हैं। तो एज अ मैथमेटिक्स टीचर इसमें से कौन कौन सी बात जेनेट के लिए सही साबित होंगी? उसको सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट और मैटर का नॉलेज है क्या? ओनली आ गया निगेटिव वर्ड, गलत। She has the understanding of mathematical errors, सही है, ये बात बोली हुई है। इसके अलावा और भी बातें बताई हुई है इसमें। शी हैज़ करिकुलम नॉलेज, सही ये, लेकिन she has pedagogical contextual knowledge, ये सबसे ज़्यादा करेक्ट है इसका आंसर, कि उसको पेडागॉजिकल कंटेंट का नॉलेज है, बच्चों को पढ़ाने का तरीका, उसको सारी चीज़ों का इल्म है कि बच्चे कहाँ पर कैसे गलतियाँ करेंगे और उनको किस चीज़ से मिसकंसेप्शन होगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है, In a constructivist classroom, a mathematics teacher can improve the teaching and learning process by. Constructivist classroom में कोई भी टीचर टीचिंग और लर्निंग प्रोसेस को कैसे इंक्रीज कर सकता है? रिफ्लेक्टिंग ऑन क्लासरूम प्रैक्टिसेस, सही बात है। Giving more questions, negative, more questions देकर नहीं करते। फोकसिंग ओनली, ये भी निगेटिव है। आइडेंटिफाइंग ब्राइट स्टूडेंट्स और prepare them for competitive exams, ये भी बात गलत। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर 1 के जो है तो अभी क्लास में जो एग्जाम्पल चल रहे हैं उसी पर रिफ्लेक्ट करना है और उसी की प्रैक्टिस करवाना है। नेक्स्ट है question, question number 10। According to National Curriculum Framework 2005, teaching and learning methods in mathematics at primary level should focus on. According to NCF 2005, teaching और लर्निंग मेथड जो रहेंगे मैथमेटिक्स के प्राइमरी लेवल पे किस चीज़ पर फोकस होना चाहिए? Exploration of various patterns in mathematics, exploration positive word है। Developing the skills of estimation approximation among learners, बच्चों के अंदर क्या करेंगे, एस्टिमेशन और अप्रोक्सीमेशन की स्किल को डेवलप करेंगे, ये भी सही बात है, पॉजिटिव है। Informal ways of learning like games, solving puzzles, हाँ गेम्स का भी इस्तेमाल करेंगे। रिगरस प्रॉब्लम सॉल्विंग, बस ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व करवाएंगे क्या? नहीं। ए बी और सी, ऑप्शन नंबर 3 इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following are the various structures associated with the concept of division. Division के कंसेप्ट के साथ कौन कौन से इसमें से स्ट्रक्चर्स एसोसिएट करते हैं हमें ये बताना है। ऑर्डरिंग मतलब चीज़ों को ऑर्डर तरतीब में लगाना होता है कि डिवीजन से रिलेटेड, गलत। रेशो, हाँ कसर जो होती है या निस्बत जो होता है, निस्बत जो होती है वो इसको हम फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख सकते हैं, और फ्रैक्शन क्या होते हैं, डिवीजन से रिलेटेड होते हैं, तो ये आएगा उसमें। इक्वल शेयरिंग, हाँ इक्वल शेयरिंग भी आएगा इसमें, क्योंकि इसमें हम फ्रैक्शन के यूज़ करते हैं और इसमें शेयरिंग ही सिखाते हैं। रीअरेंजिंग, बच्चों चीज़ों को री तरतीब मतलब दोबारा से तरतीब देना, ये नहीं आएगा। तो इसका करेक्ट आंसर है B and C, option number 2।
डिवीजन से रिलेटेड है वो दोनों भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, development of numeracy skill does not imply. Numeracy skill की डेवलपमेंट किस चीज़ को नहीं बताती है इसमें से? Knowledge about numbers and number operation सही है, ये बताती है न्यूमरेसी स्किल्स डेवलपमेंट उसकी। Understanding about numbers as well as shapes, ये भी सही है। Rote memorization negative word. Skills require for handling data in real life, ये भी सही है। तो हमें क्या पूछा था, न्यूमरेसी स्किल इसमें से कौन सी चीज़ नहीं बताती है, निगेटिव है, उसका आंसर निगेटिव रहेगा। ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at primary stage mathematics text books include a variety of poems, stories and patterns. Which of the following describes the most appropriate reason for this as per the national curriculum framework 2005। Primary stage पर क्या होता है, मैथ्स के टेक्स्ट बुक में देखिए वैरायटी ऑफ पोएम्स होती है, बहुत सारी नज़में, कहानियाँ, पैटर्न्स होते हैं। तो इसमें से कौन सी चीज़ सही है, सही वजह है इसकी कि नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 ने दी है। टू मेक फर्स्ट ऑप्शन है to make mathematics class less boring for the children. ये सारी चीज़ें इसलिए दी जाती है कि बच्चों को मैथ की क्लास बोरिंग ना दिखे या फिर कम बोरिंग दिखे, गलत बात। To develop the vocabulary of children, बच्चों की वोकेबलरी बढ़ाने के लिए पोएम्स, स्टोरीज और पैटर्न्स देंगे क्या उनको? नहीं। To get for some leisure time in mathematics class, maths की क्लास में कुछ लीजर टाइम निकालना है इसलिए ये सब सारी चीज़ें दी जाती है क्या? नहीं, ये भी गलत है। To make mathematics contextual and related to life experience of children, life experience देखिए सबसे पॉजिटिव वर्ड होता है कि बच्चों को उनकी डेली लाइफ से कनेक्ट करने के लिए जो चीज़ें बताई जा रही है वो उनके लिए बहुत पॉजिटिव बात होती है और उससे वो बहुत जल्दी अच्छे से सीखते हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a student of class fifth perform multiplication of two digit number in the following way. एक बच्चे ने क्या किया है, किस तरीके से किया है, सेवनटीन इंटू ट्वेंटी सिक्स उनको दिया गया तो सेवनटीन को उसने मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी प्लस सिक्स के, ट्वेंटी सिक्स को उन्होंने ट्वेंटी प्लस सिक्स लिखा है, सेवनटीन को एज इट इज़ रखा है और ट्वेंटी सिक्स को ट्वेंटी प्लस सिक्स लिखा है और फिर उन्होंने इसका आंसर करेक्ट दिया है बिल्कुल फोर फोर्टी टू। तो he should, how should the teacher evaluate this student, तो टीचर को इस बच्चे के आंसर को कैसे चेक करना चाहिए? The teacher should give her zero marks as this is incorrect method. गलत, टीचर को ज़ीरो मार्क्स नहीं देना चाहिए क्योंकि ये गलत मेथड है, ऐसा थोड़ी ना करेंगे टीचर। उसके बाद में the student has adopted a different method and hence should be praised and given full marks. हाँ, स्टूडेंट ने एक नया मेथड अडॉप्ट किया है, उसके लिए उसकी तारीफ़ करें, मतलब उससे थोड़ी शाबाशी दे और उसको पूरे मार्क्स दे इसके लिए, पॉजिटिव बात हो रही है ये। The teacher should deduct some marks from adopting different algorithm, इसलिए थोड़े ना मार्क मार्क्स डिडक्ट करेंगे, उसके कम करेंगे कि उसने दूसरा तरीका अलग से इस्तेमाल किया है, गलत बात हो रही है ये भी। उसके बाद the teacher should tell the student to use the same method as taught in the class. नहीं, बच्चों को कभी भी फोर्स नहीं करना है कि जो चीज़ हमने जैसी सिखाई है आप वैसे ही करो। जब वो खुद एक्सप्लोर करेंगे और ख़ुद से क्रिएटिव थिंकिंग करके डाइवर्जेंट थिंकिंग में अपने खुद के मेथड अगर वो फाइंड कर रहे हैं तो ये बात बहुत पॉजिटिव हो रही है उनके लिए। उन्हें कभी भी फोर्स नहीं किया जाएगा कि हमारा ही सेम मेथड आप यूज़ करो। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर टू है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है लास्ट क्वेश्चन पैदागोजी और आज के पेपर का। As per national curriculum framework 2005 position paper on mathematics appreciating the richness of folk algorithm. देखिए इससे पहले जो पेपर करा इसमें भी फोल्क एल्गोरिथम पर क्वेश्चन आया था। Can enrich the child's perception of mathematics, what is mean by folk algorithm. हमको इसमें क्या बताना है, फोक एल्गोरिथम का मतलब क्या होता है। An algorithm develop to recite folk songs, folk songs को याद करने के लिए थोड़ी ना जो एल्गोरिथम बनाया उसको बोलते हैं हम फोक एल्गोरिथम, गलत बात। An algorithm used in ancient times, पुराने ज़मानों में जो यूज़ होता था वो नहीं। Traditional cultural and social activities, ये भी नहीं। The mode of mental calculations used by people who are not formally educated, ये इसका सही जवाब है। फोक एल्गोरिथम मेनली किसको बोलते हैं, ये वो तरीक़ा होता है जो नॉन, जो फॉर्मली एजुकेटेड लोग नहीं होते हैं, तो वो जिस तरीके से कैलकुलेशन करते हैं या वो जिस तरीके से मैथ्स करते हैं, तो उस जो एल्गोरिदम वो लोग यूज़ करते हैं उसी को क्या कहा जाता है, फोक एल्गोरिदम। यानी कि जैसे कि सब्ज़ी वाले होते हैं, मार्केट में सब्जियां बेचते हैं और स्टेशन पर कुछ लोग चाय वगैरह बेचते हैं, जो अपने अपने छोटे छोटे जिनके बिजनेस होते हैं वो लोग थोड़ी ना फॉर्मली एजुकेटेड होते हैं, वो तो अपना तरीक़ा उनका एक अलग होता है कि वो मैथ्स को यूज़ करते हैं और अपने डेली लाइफ के काम मैथ्स यूज़ करके करते हैं। तो वो लोग जो एल्गोरिदम यूज़ करते हैं तो उसे हम फोक एल्गोरिदम कहते हैं। देखिए लास्ट क्वेश्चन भी हम लोगों का कंप्लीट हो गया है। मुझे उम्मीद है आपको आज का पेपर SOLUTION पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए और इसे शेयर भी कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में। और अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक।